सकारात्मक सोचको आओ सारे भारत में फैलाएं सकारात्मक उर्जा का आओ सब में संचार कराएं ऐसा ना हो के हम अपनी जिम्मेदारी भूल न जाएं क्यों इंतजार करे हम किसी का आओ एक मशाल जलाएं सकारात्मक आके उर्जा का चलिये हम उद्गोश कराएं आर जे एस जाहिन के नारों से अपना देश जगाएं आर जे अस्वंदे मात्रम से सारी सरकार जगाएं इस वक्त हम लोग सफतर जंग एरपोर्ट के बगल से गुजर रहे हैं और मदर्सा है आगे और जोर बाग होगा लोधी एस्टेट इस एरिया में चिन्मया मिशन के पास जा रहे हैं सेंटर है लोधी एस्टेट में आर जेस पोजिटिव मीडिया फैमली की जो यात्रा है वो दिल्ली में गुजर रही है चार दिनों तक दिल्ली में पड़ाओ है जोर बाग दिल्ली से गुजर रहे हैं हम लोग दिल्ली से राजपूरा होते हुए पटियाला चिन्मया मिशन के लिए प्रस्थान करेंगे आर्के लोजिकल सर्वे ओफ इंडिया का ये मदर्सा जो है ये पुरा तात्विक विभाग के द्वारा संग्रक्षित है आगे ये सड़क जो है वो इंडिया गेट जाती है लेकिन हम लोग उससे पहले जोर बाग के दिये मुड़ जाएंगे ये मदर्सा है ये अर्विंदो मार्ग के नाम से जाना जा रहा है और लोधी रोड पर मुड़ गए है हम लोग और इसी रोड पर चिनमय मिशन है इस्लामिक सेंटर है इंडिया इंटरनेशनल सेंटर है इंडिया हैविटेट सेंटर है आगे साई मंदिर है ये बहुती खुप्सूरत गार्डेन से गुजर रहे हैं हम लोग और इस गार्डेन का नाम है लोधी गार्डेन दिल्ली के अंदर रिज एरिया और इस तरह के जो गार्डेन है ये अपने आप में दिल्ली को हरा भरा बनाते हैं हरित प्रदेश मनाते हैं ये हम लोग पहुँच गए हैं ये भारतिय इसलामिक सांस्कृतिक केंदर है और इसके आगे आप तेख सकते हैं चिन्मे सदभावना केंदर चिन्मे मिशन का है यहाँ पे यूथ लीडर्शिप प्रोग्राम अखिल भारतिय चिन्मे युवा केंदर का युवाओं के लिए लीडर्शिप प्रोग्राम 6 अप्रेल से 20 जुन 2023 तक स्वामी चिन्मे यानन जी नमन है आपको RJS Positive Media Family चिन्मे सदभावना केंदर नई दिल्ली पहुँच चुकी है और यहाँ पर बताना चाहेंगे कि यहाँ कारिकरम भी होते हैं चिन्मे मिशन का मोटो है तो गिव मैक्सिमम हैपिनेस तो मैक्सिमम पेपल फर मैक्सिमम टाइम और विजन है कि इनर ट्रांस्फर्मेशन अफ इंडिविज्वल्स त्रू नॉलेज अफ वेदान्ता स्पिरिचुल प्रैक्किसे एंड तो इसी चीज को विजन को मिशन में बदल कर यहां बच्चों के लिए भी कारिक्रम होते हैं यह पुपलिक दिस्कूरस न वेदंतिक स्क्रिप्ट्चर्स चिनमे चुट्व वर्ड अडरिस्टणिंग निगरेशन मान्निय स्वामी तेजुमयानन्द जी जो हेट चिनमय मिशन वर्ल्ड वाइड है उनके द्वारा चार मई 1997 को किया गया जब दिली के चिनमय मिशन में हम आते हैं तो यहाँ पर हमें गुरु मंदिर के दर्शन होते हैं और आर्जेस फेमिली को बताना चाहेंगे कि यहाँ पर स्वामी चिनमयानन्द जी की मूर्ती रखी गई है उनकी प्रतिमा है उनको हम लोग नमन करते हैं स्वामी चिनमयानन्द जी का जन्म आठ मई 1916 को हुआ था केरल में और 3 अगस्त 1993 में आपका निधन हुआ अब संस्थापक है चिनमय मिशन के यहाँ पर एक हॉल भी है यह गुरू मंदिर चिनमय मिशन दिल्ली में बना हुआ है काफी हर्याली है इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के बगल में है और एनिक्सी के बगल में कहें और यह इस्लामिक सेंटर है उसके बगल में हो गुरू मंदिर यह एिस दो समय कि बगल में हो एकज को में हो ग 된 में और यहर्यां आसे का रज वह अरो भाखो को भी हिस दो मुझके यहजि़ा समय किर फीन कि अलетեहाकस श्रव मास अरीशनल सेंटर के बगल सेंटर के चुर के बगल में हुरू